पिछले वीडियो में हमने Karl Pearson coefficient of skewness individual series के लिए कैसे कैलकुलेट करते हैं उसको हमने देखा था। यहाँ पर हम बात करेंगे कि अगर Discrete Series दी गई है तो उसका Karl Pearson coefficient of skewness कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है दिया गया है, from the following data find out the Karl Pearson coefficient of skewness. तो ये क्वेश्चन bcom अवध यूनिवर्सिटी 2002 में और कानपुर यूनिवर्सिटी 2003 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर आपको जो है, अ, किसी भी ऑब्जेक्ट की साइज दी गई है 10, 11, 12, 13, 14, 15 और उसकी फ्रीक्वेंसीज दी गई हैं। तो 10 के लिए 2 है, 11 के लिए 4 फ्रीक्वेंसी, 12 के लिए 10 फ्रीक्वेंसी, 13 के लिए 8 फ्रीक्वेंसी, 14 के लिए 5 फ्रीक्वेंसी और 15 के लिए 1 फ्रीक्वेंसी है। तो यहाँ पर जो हम पहला वाला फॉर्मूला है, हमने जो लास्ट वीडियो देखा था उसमें हमने, अ, मीन और मीडियन का यूज करके जो है Karl Pearson coefficient of skewness को कैलकुलेट किया था। यहाँ पर जो है हम mean minus mode divided by standard deviation ये वाला फॉर्मूला यूज करके जो है हम यहाँ पर इस, अ, Discrete Series का जो है Karl Pearson coefficient of skewness calculate करेंगे। यानी कि इस Discrete Series का हमें पहले मीन निकालना है, फिर हमें मोड निकालना है, फिर हमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है और उसके बाद फिर हम Karl Pearson coefficient of skewness calculate कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जो डेटा दिया गया है Discrete Series का, इसको जो है आपको टेबुलर फॉर्म में लिख लेना है। तो एक्स और एफ यानी कि पहला जो कॉलम है वो एक्स हो जाएगा, जहां पर आप साइज को नोट कर लेंगे 10, 11, 12, 13, 14, 15 और उसके बाद फ्रीक्वेंसी यहाँ पर आपको जो है नोट कर लेनी है, जिस भी वेरिएबल की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपको नोट कर लेना है। तो 10 की 2 थी, 11 की 4, 12 की 10, 13 की 8, 14 की 5 और 15 की 1 फ्रीक्वेंसी थी। क्लियर। अब आपको क्या करना है, इस सीरीज का मीन आपको कैलकुलेट करना है। तो मीन कैलकुलेट करने के लिए आपको पता है कि फॉर्मूला क्या है, summation F x divided by N, यानी कि फ्रीक्वेंसी इंटू एक्स उसका सम निकालना है, फिर उसको जो है डिवाइड कर देना है एन, यानी कि total frequency, sum of frequency, summation F या फिर एन, आप उसको डिनोट कर सकते हैं एन या फिर समेशन एफ से। तो आपको समेशन एफ एस को सम ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी एन से या फिर समेशन एफ से डिवाइड कर देना है। तो सबसे पहले आपको क्या फाइंड आउट करना है, यहाँ पर एफ और एक्स यानी एफ कॉलम का एक्स कॉलम से मल्टीप्लाई कर देना है, जो वेरिएबल आएगा, जो वैल्यू आएगी वो एफ एक्स में आ जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले आपको क्या है कि 10 है एक्स की वैल्यू और फ्रीक्वेंसी क्या है उसकी 2, तो 10 इंटू 2 कर देना तो 20 हो जाएगा। इसी तरीके से अगली वेरिएबल क्या है 11 और उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है 4, तो 11 इंटू 4 कर देंगे तो 44 आ जाएगा। तो इसी तरीके से आपको सारी, अ, सभी के लिए एफ एक्स कैलकुलेट करने लेना है। तो 10 into 20, 10 into 2 20, 11 into 4 44, 12 into 10 120, 13 into 8 104, 14 into 5 70 और 15 इंटू 1 15। तो यहाँ पर आपके सामने एफ एक्स आ गया है। आपको चाहिए क्या, समीशन एफ एक्स चाहिए। तो यानी ये जो एफ एक्स की वैल्यूज आई है सबको ऐड कर देना है, यानी कि 20 प्लस 44 प्लस 120 प्लस 104 प्लस 70 प्लस 15, तो ये आ जाएगा आपका समीशन एफ एक्स यानी कि 373। आपका एफ एक्स क्या आ गया, 373 आ गया। क्लियर। अब आपके सामने फॉर्मूला आपको पता है, मेन का फॉर्मूला क्या है, summation F x divided by N, तो यानी कि 373 डिवाइडेड बाई 30, समीशन एफ एक्स की वैल्यू क्या आई 373 आई और एन की वैल्यू क्या आई थी 30, यानी समीशन ऑफ एफ वो उसकी इतनी वैल्यू आई थी 30। तो 373 डिवाइडेड बाई 30 करेंगे तो आ जाएगा 12.43।
12.43 ये हो गया इस Discrete Series का मीन। अगला आपको क्या चाहिए, मोड। तो यहाँ पर आप देखिए बाय इंस्पेक्शन मेथड से हम यहाँ पर मोड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी आपको कौन सी दिख रही है यहाँ पर, तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी आपको यहाँ पर दिख रही है 10। फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम देखेंगे तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी क्या है, 10 है, और वो 10 फ्रीक्वेंसी किस साइज के लिए है, 12 साइज के लिए है। तो मोड क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो by inspection it is clear that the highest frequency is 10, hence mode is equal to 12। तो 12 की ही सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, क्लियर, 12 की ही सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, तो इसीलिए 12 का होगा मोड हो जाएगा। तो आपको मीन मिल गया 12.43, मोड मिल गया 12। अब आपको क्या फाइंड आउट करना है, स्टैंडर्ड डेविएशन। फॉर्मूला क्या है, mean minus mode divided by standard deviation. तो मीन पता चल गया, मोड पता चल गया, स्टैंडर्ड डेविएशन आपको फाइंड आउट करना है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या है, square root of summation F D square divided by N. अब यहाँ पर डी स्क्वायर क्या है, डी स्क्वायर यानी कि डेविएशन। तो डेविएशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, एक्स माइनस मीन, यानी जो एक्स वाला कॉलम आप देख रहे हैं इसमें जितने भी वैल्यूज हैं सबको, सब में से मीन को माइनस कर देना है, तो आपके पास आ जाएगा डेविएशन। फिर जो डेविएशन आएगा यानी एक्स माइनस मीन जो आएगा उसका स्क्वायर निकाल लेना है, फिर उसको मैं जो है फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लाई करना है, फिर जो डी स्क्वायर में फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लाई किया उसको ऐड कर देना है, जो वैल्यू आएगी वही समेशन एफ डी स्क्वायर होगी। तो हम यहाँ पर उसको एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, डेविएशन निकालना है। डेविएशन कहाँ से निकालना है, मीन से, यानी एक्स माइनस एक्स बार, यानी एक्स माइनस 12.43, क्लियर। तो सबसे पहला वैल्यू क्या है एक्स का, 10, तो 10 में से आपको 12.43 माइनस करना है, तो 10 में से 12.43 माइनस करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी, माइनस टू पॉइंट फोर थ्री आएगी। इसी तरीके से अगला वेरिएबल आप एक्स का देखेंगे तो 11 है, तो 11 में से 12.43 माइनस, माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस वन पॉइंट फोर थ्री आ जाएगा, क्लियर। तो इसी तरीके से 12 में से माइनस, अ, ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री करेंगे तो पॉइंट फोर थ्री आ जाएगा, 13 माइनस ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री करेंगे तो पॉइंट फाइव सेवन आएगा, 14 माइनस ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री करेंगे तो वन पॉइंट फाइव सेवन आएगा, और वहीं पर 15 माइनस ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री करेंगे तो टू पॉइंट फाइव सेवन आएगा। तो ये क्या आ गया, ये डेविएशन फ्रॉम 12.43 यानी कि डी आया है। लेकिन आपको क्या चाहिए, एफ डी स्क्वायर, यानी अब आपको डी स्क्वायर निकालना है। तो यानी ये जो डी डेविएशन वाला आया है वैल्यू, इसका स्क्वायर कर देना है, तो यानी minus two point four three into minus two point four three करना है, फिर उसके बाद minus one point four three into minus one point four three करना है, तो minus two point four three into minus two point four three करेंगे तो आ जाएगा five point nine zero, minus one point four three करेंगे multiply by minus one point four three तो टू पॉइंट जीरो फोर आएगा। इसी तरीके से पॉइंट फोर थ्री का स्क्वायर पॉइंट वन एट होगा, पॉइंट फाइव सेवन का स्क्वायर पॉइंट थ्री टू होगा, वन पॉइंट फाइव सेवन का स्क्वायर टू पॉइंट फोर सिक्स होगा, और वहीं पर थ्री पॉइंट फाइव सेवन का square six point two point five seven का स्क्वायर सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो यहाँ पर हो जाएगा, क्लियर। तो इस तरीके से जो है आपको डी स्क्वायर आपको कैलकुलेट कर लेना है। हमको क्या चाहिए, अब हमको चाहिए एफ डी स्क्वायर का सम चाहिए, यानी कि ये जो डी स्क्वायर आया है इसमें आपको फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई कर देना, यानी कि two multiply by five point nine zero तो इलेवन पॉइंट एट हो जाएगा, four into two point zero four eight point six one वन सिक्स हो जाएगा, ten into point one eight करेंगे तो वन पॉइंट एट हो जाएगा, eight into point three two करेंगे तो टू पॉइंट फाइव सिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको एफ डी स्क्वायर सभी वैल्यूज के लिए कैलकुलेट कर लेना है। Clear, one into six point six zero करेंगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो ही आएगा। तो आपको मिल गया एफ डी स्क्वायर। क्लियर, अब एफ डी स्क्वायर का सम यानी कि एफ डी स्क्वायर के कॉलम में जितने वैल्यूज हैं सबको ऐड कर देना है। तो eleven point eight plus eight point one six plus one point eight plus two point five six plus twelve point three plus six point six zero, तो इसको जब आप ऐड कर लेंगे तो आ जाएगा फोर्टी थ्री पॉइंट टू टू, यानी कि समीशन एफ डी स्क्वायर क्या आ गया फोर्टी थ्री पॉइंट टू टू आ गया। क्लियर, फॉर्मूला आपके सामने है, आपको समीशन एफ डी स्क्वायर का वैल्यू मिल गया है, एन की वैल्यू थर्टी ऑलरेडी आपने फाइंड आउट करके रखी है, आपको फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देनी है, आप स्टैंडर्ड डेविएशन आप कैलकुलेट कर लेंगे। तो square root of summation F D square divided by N, यानी कि square root of forty three point two two divided by thirty. Clear, forty three point two two divided by thirty, तो फोर्टी थ्री पॉइंट टू टू को थर्टी से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा वन पॉइंट फोर फोर जीरो, यानी कि क्या हो जाएगा square root of one point four four zero. Clear, और इसको जब आप वन पॉइंट फोर फोर जीरो का स्क्वायर रूट लेंगे तो आ जाएगा one point two zero, one point two zero. तो यहाँ पर आप देखेंगे मीन की वैल्यू आ गई ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री, मोड आ गया ट्वेल्व और स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया वन पॉइंट टू जीरो। अब आपको जो है Karl Pearson coefficient of skewness का जो फॉर्मूला होता है that is J is equal to mean minus mode divided by standard deviation, इसमें आपको वैल्यूज पुट कर देनी है। मीन की वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री, mode की वैल्यू ट्वेल्व और स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू वन पॉइंट टू जीरो, तो twelve point four three minus twelve divided by one point two zero, तो ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री में से ट्वेल्व माइनस करेंगे तो आ जाएगा पॉइंट फोर थ्री, यानी point four three divided by one point two zero हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट थ्री फाइव एट। तो ये जो है इस Discrete Series का Karl Pearson coefficient of skewness होगा, दैट इज जीरो पॉइंट थ्री फाइव एट। तो इस तरीके से आपको जो है Discrete Series के लिए आपको Karl Pearson coefficient of skewness निकालना है। तो सबसे पहले आपको सीरीज दी गई होगी, Discrete Series दी गई होगी, पहले आपको उस सीरीज का मीन निकाल लेना है, मीन निकालने के बाद उसका मोड निकाल लेना है। अगर मोड नहीं आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं तो फिर वहां पर मीडियन निकालना होगा, फिर उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करना है और फिर मीन मीडियन स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर मीन मोड स्टैंडर्ड डेविएशन जो भी आपने कैलकुलेट किया है उसका फॉर्मूले में यूज करना है, फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देनी है और फिर आपको कैलकुलेट कर लेना है, आंसर आ जाएगा। Wish you all the best, keep watching.